नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका FilmiLok की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं साउथ की 7 बेहतरीन action crime murder mystery suspense thriller पर बनी ये फिल्में। दोस्तों आज की सभी फिल्में एक से बढ़कर एक हैं और दोस्तों आज की सभी फिल्में हिंदी में यूट्यूब पर ही देखने को मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। नंबर 7 पर आती है 2017 में रिलीज हुई मलयालम लैंग्वेज की बेहतरीन horror drama mystery suspense thriller वाली फिल्म Ezra और इस फिल्म की हिंदी डबिंग भी सेम नाम से की गई है। और इस फिल्म की मुख्य भूमिका में पृथ्वीराज सुकुमारन, टोविनो थॉमस, प्रिया आनंद, सुजीत शंकर और विजय राघवन के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे। बात की जाए अगर इस फिल्म की कहानी के बारे में तो राजन और प्रिया कोचीन चले गए और प्रिया ने एक प्राचीन यहूदी बक्सा खरीदा। जब वह बक्सा खोलती है तो बक्से में से आत्मा बाहर निकलती है और उस पर कब्जा कर लेती है। फिर बाद में रंजन को पता चला कि वह बक्सा कोई साधारण बक्सा नहीं है, वह एक डायबुक बक्सा है जिसमें एक मृत व्यक्ति की दुर्भावनापूर्ण आत्मा है। वह अपनी पत्नी को इस दुर्भावनापूर्ण आत्मा से कैसे बचाएगा, ये जानने के लिए आप इस फिल्म को देख सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो यह फिल्म ऑफिशियल अवेलेबल है जिसकी लिंक नंबर 7 पर प्रोवाइड कर दी गई है। और इस फिल्म को IMDb की तरफ से 10 में से 6.6 की रेटिंग और गूगल यूजर तरफ से 55% लाइक्स मिला है। और इसके बाद नंबर 6 पर आती है 2020 में रिलीज हुई तेलुगु लैंग्वेज की बेहतरीन मर्डर मिस्ट्री थ्रिलर वाली फिल्म रन और इस फिल्म की हिंदी डबिंग भी सेम नाम से की गई है। और इस फिल्म की मुख्य भूमिका में नवदीप, पूजिता पोन्नदा, वेंकट, अमित तिवारी, मधुनंदन और भानुश्री के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे। बात की जाए अगर इस फिल्म की कहानी के बारे में तो अपनी शादी की सालगिरह पर संदीप एक रेस्टोरेंट में अपनी पत्नी श्रुति के आने का इंतजार कर रहा है, लेकिन घटनाओं के एक चौंकाने वाले मोड़ में वह मर गई। श्रुति को किसने मारा? 6 संदिग्ध, एक हत्या और कहानी में चौंकाने वाला मोड़। एक अहम मूल फिल्म जो आपको देखने के लिए मजबूर कर देगी, क्योंकि आप यह अनुमान लगाने की कोशिश करते रहेंगे कि हत्यारा कौन है। आगे क्या होता है ये जानने के लिए आप इस फिल्म को देख सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो यह फिल्म ऑफिशियल अवेलेबल है जिसकी लिंक नंबर 6 पर प्रोवाइड कर दी गई है। और इस फिल्म को IMDb की तरफ से 10 में से 4.8 की रेटिंग और गूगल यूजर तरफ से 66% लाइक्स मिला है। और इसके बाद नंबर 5 पर आती है 2019 में रिलीज हुई कन्नड़ लैंग्वेज की बेहतरीन horror adventure crime mystery suspense thriller वाली फिल्म मनरूपा और इस फिल्म की हिंदी डबिंग भी सेम नाम से की गई है। और इस फिल्म की मुख्य भूमिका में दिलीप कुमार, अनुषा राव, निशा BR और बी सुरेशा के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे। बात की जाए अगर इस फिल्म की कहानी के बारे में तो पुराने कॉलेज मित्रों का एक समूह स्नातक होने के बाद पुनर्मिलन की योजना बनाने का निर्णय लेता है, उन्हें उम्मीद है कि यह मिलन समारोह उनके अतीत को याद करने और अपनी सफलता का जश्न मनाने का समय होगा, लेकिन अप्रत्याशित चुनौतियां उनके रास्ते में आ जाती हैं। आगे क्या होता है ये जानने के लिए आप इस फिल्म को देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो यह फिल्म ऑफिशियल अवेलेबल है, जिसकी लिंक नंबर 5 पर प्रोवाइड कर दी गई है। और इस फिल्म को IMDb की तरफ से 10 में से 6.1 की रेटिंग और गूगल यूजर तरफ से 59% लाइक्स मिला है। और इसके बाद नंबर 4 पर आती है 2022 में रिलीज हुई तमिल लैंग्वेज की बेहतरीन एक्शन ड्रामा कॉमेडी वाली फिल्म अतर्राल, और इस फिल्म की हिंदी डबिंग भी सेम नाम से की गई है। और इस फिल्म की मुख्य भूमिका में विधार्थ, श्रीता राव और वामसी कृष्णा के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे। बात की जाए अगर इस फिल्म की कहानी के बारे में तो विदार्थ एक मैकेनिकल इंजीनियर है जो एक स्वचालित कार विकसित करना चाहता है। काम शुरू करने के लिए उसे 10 लाख रुपए की जरूरत है। विदार्थ को पैसे की तलाश में देखकर उसके पिता चाली, जो एक मैकेनिक है, 10 लाख रुपए लेकर आते हैं। हालांकि कुछ रहस्यमय लोगों ने उसकी हत्या कर दी, जिन्होंने पैसे भी चुरा लिए। क्या विदार्थ को अपने पिता की मृत्यु का सच पता चला? क्या वह अपने पिता की हत्या के लिए जिम्मेदार लोगों का पता लगाने में सक्षम था? क्या उन्होंने स्वचालित कार बनाने का अपना सपना पूरा किया? ये जानने के लिए आप इस फिल्म को देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो यह फिल्म ऑफिशियल अवेलेबल है, जिसकी लिंक नंबर 4 पर प्रोवाइड कर दी गई है। और इस फिल्म को IMDb की तरफ से 10 में से 4.8 की रेटिंग और गूगल यूजर तरफ से 71% लाइक्स मिला है। और इसके बाद नंबर 3 पर आती है 2021 में रिलीज हुई तेलुगु लैंग्वेज की बेहतरीन ड्रामा थ्रिलर वाली फिल्म पावर प्ले, और इस फिल्म की हिंदी डबिंग भी सेम नाम से की गई है। और इस फिल्म की मुख्य भूमिका में राज तरुण, हिमल, पूर्णा, प्रिंस, कोटा श्रीनिवास राव, अजय और पूजा रामचंद्रन के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे। बात की जाए अगर इस फिल्म की कहानी के बारे में तो विजय पर ATM से करेंसी नोट चुराने और उन्हें नकली नोटों से बदलने का आरोप है। उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अपनी वैधता साबित करने का एकमात्र तरीका वह ATM के बगल में एक मैकेनिक की दुकान में लगे कैमरे से CCTV footage पेश करना है, लेकिन यहाँ ताला लगा हुआ है। मैकेनिक दुकान का मालिक उसे CCTV footage उपलब्ध कराने के लिए सहमत नहीं होता है और बदले में वह इसके जरिए मुख्यमंत्री की बेटी को ब्लैकमेल करता है। शेष कहानी इन स्वतंत्र ट्रैकों के बीच संबंध से संबंधित है। आगे क्या होता है ये जानने के लिए आप इस फिल्म को देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो यह फिल्म ऑफिशियल अवेलेबल है, जिसकी लिंक नंबर 3 पर प्रोवाइड कर दी गई है। और इस फिल्म को IMDb की तरफ से 10 में से 5.7 की रेटिंग और गूगल यूजर तरफ से 62% लाइक्स मिला है। और इसके बाद नंबर 2 पर आती है 2017 में रिलीज हुई कन्नड़ लैंग्वेज की बेहतरीन एक्शन ड्रामा क्राइम थ्रिलर वाली फिल्म मुंबई, और इस फिल्म की हिंदी डबिंग भी सेम नाम से की गई है। और इस फिल्म की मुख्य भूमिका में कृष्णा और तेजू के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे।
बात की जाए अगर इस फिल्म की कहानी के बारे में तो नायक कृष्णा एक बार में कैशियर के रूप में काम करता है, जो अंततः अपने घर के पास एक लड़की से मिलता है और छोटे मोटे झगड़ों और हास्य से शुरू होकर उसे उससे प्यार हो जाता है। इसके साथ ही वह लगातार एक अनाथालय की मदद कर रहे हैं और नेत्रहीन बच्चों के साथ उनका विशेष जुड़ाव है। बाद में अनाथालय में होने वाली कुछ समस्याओं के कारण स्थिति उसे मुंबई जाने के लिए मजबूर करती है, जो उसे अंडरवर्ल्ड की ओर ले जाती है। बाकी कहानी अंडरवर्ल्ड, अनाथालय और उसकी प्रेमिका के रोमांचक एक्शन के इर्द गिर्द घूमती है। आगे क्या होता है ये जानने के लिए आप इस फिल्म को देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो यह फिल्म ऑफिशियल अवेलेबल है, जिसकी लिंक नंबर 2 पर प्रोवाइड कर दी गई है। और इस फिल्म को IMDb की तरफ से 10 में से 4.7 की रेटिंग और गूगल यूजर तरफ से 64% लाइक्स मिला है। और इसके बाद नंबर 1 पर आती है 2023 में रिलीज हुई मलयालम लैंग्वेज की बेहतरीन फैमिली ड्रामा थ्रिलर वाली फिल्म जैक्सन बाजार यूथ। और इस फिल्म की हिंदी डबिंग भी सेम नाम से की गई है। और इस फिल्म की मुख्य भूमिका में लुकमान अवारन, जाफर इडुक्की, इंद्रांस और चिन्नू चांदनी के साथ और भी कलाकार देखने को मिले थे। बात की जाए अगर इस फिल्म की कहानी के बारे में तो जैक्सन बाजार यूथ नामक एक बैंड के सोशल मीडिया पर काफी प्रशंसक हैं। बैंडमेट्स का जीवन आपराधिक दुनिया में उलझ गया है और स्थिति इससे भी बदतर हो जाती है कि उनकी पुलिस के साथ हाथापाई हो जाती है। यही फिल्म का आधार है। आगे क्या होता है ये जानने के लिए आप इस फिल्म को देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो यह फिल्म ऑफिशियल अवेलेबल है, जिसकी लिंक नंबर 1 पर प्रोवाइड कर दी गई है। और इस फिल्म को IMDb की तरफ से 10 में से 6 की रेटिंग और गूगल यूजर तरफ से 65% लाइक्स मिला है। दोस्तों, ये थी साउथ की वे 7 बेहतरीन फिल्में। उम्मीद है आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी बेहतरीन फिल्मों की जानकारी आपको आगे भी मिलती रहे। और आज की इस वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद।